नमस्कार, आंसर राइटिंग गाइडेंस प्रोग्राम में आपका स्वागत है। आज के इस एपिसोड में ज्योग्राफी का एक प्रश्न लिया है। पहले प्रश्न देख लेते हैं। प्रश्न है, भारत की हिमालयी एवं प्रायद्वीपीय नदियों के अपवाह प्रतिरूप का तुलनात्मक विश्लेषण कीजिए। इस प्रश्न को पढ़ के आप लोग समझ पा रहे होंगे कि इसमें हिमालयी नदियों और प्रायद्वीपीय नदियों के बीच अंतर लिखना है। ये बड़ा सामान्य सा प्रश्न है और इस प्रश्न को लेने का एक उद्देश्य ये भी है कि मैं ये बता सकूं कि जिन प्रश्नों में लिस्टिंग की मांग की गई होती है उनमें भूमिका बहुत ही कम शब्दों में लिखी जाती है या भूमिका नहीं लिखेंगे तब भी काम चल जाएगा और निष्कर्ष की भी जरूरत नहीं होती है। सीधा सीधा अंतर पूछा गया है तो अंतर बता दिया जाता है या जो लिस्ट जिस चीज़ की मांग की गई है उस सूची को लिख दिया जाता है। इस प्रश्न के उत्तर के लिए मैंने एनसीईआरटी से कुछ इंडिकेटिव शॉर्ट नोट्स निकाले हैं। पहले एक नज़र उन पर डाल लेते हैं, उसके बाद इस उत्तर का इवैल्यूएशन करेंगे। पहले देख लेते हैं कि हिमालय में प्रमुख नदी तंत्र कौन कौन से हैं। नदी तंत्र का मतलब होता है कि मुख्य नदी और उसकी सहायक नदियां, फिर उन सहायक नदियों की अन्य सहायक नदियां। तो हिमालय में जो मुख्य नदी तंत्र हैं तीन हैं। एक हो गया सिंधु नदी तंत्र और उसकी सहायक नदियां, दूसरा हो गया गंगा नदी तंत्र और उसकी सहायक नदियां, तीसरा ब्रह्मपुत्र और उसकी सहायक नदियां। प्रायद्वीपीय भारत में देखें तो मुख्य नदी तंत्र हो गए महानदी, गोदावरी, कृष्णा, कावेरी, नर्मदा, तापी, ये प्रायद्वीपीय भारत की मुख्य नदियां हो गई। अब देख लेते हैं, एक टेबल मैंने एनसीईआरटी से ली है कि दोनों नदी तंत्रों के बीच में क्या अंतर है। हिमालय व प्रायद्वीपीय नदियों की तुलना सीधा सीधा जो प्रश्न में पूछा गया है इस टेबल में ही उसका उत्तर लिखा हुआ है। एक नजर डाल लेते हैं। उद्गम स्थल हिम नदियों से ढके हिमालय पर्वत और प्रायद्वीपीय पठार व मध्य उच्च भूमि, ये प्रायद्वीपीय नदी तंत्र के बारे में लिखा हुआ है। प्रवाह प्रवृत्ति, बारहमासी हिमनद व वर्षा से जल प्राप्ति, ग्लेशियर से भी आइस के मेल्ट होने से, बर्फ के पिघलने से भी जल प्राप्त होता है और वर्षा से भी जल प्राप्त होता है। प्रायद्वीपीय नदियां मौसमी हैं क्योंकि मानसूनी वर्षा पर निर्भर हैं। अपवाह के प्रकार, ड्रेनेज पैटर्न, पूर्ववर्ती व अनुवर्ती, मैदानी भाग में वृक्षाकार प्रारूप। यहाँ लिखा हुआ है अध्यारोपित पुनर्युवनित नदियां अरीय व आयताकार प्रारूप बनाती हुई बहती हैं। नदी की प्रकृति, लंबा मार्ग, उबड़ खाबड़ पर्वतों से गुजरती नदियां, अभिशीर्ष अपरदन व नदी अपहरण, मैदानों में जलमार्ग बदलना, सुसमायोजित घाटियों के साथ छोटे निश्चित मार्ग। इसमें प्रायद्वीपीय जो नदियां हैं उनका जो कोर्स है, रिवर कोर्स, वह निश्चित हो चुका है। वे अपरदन अब नगण्य करती हैं, उनमें अपरदन बहुत ज़्यादा नहीं होता। जल ग्रहण क्षेत्र, बहुत बड़ी द्रोणी, अपेक्षाकृत छोटी द्रोणी।
द्रोणी का मतलब बेसिन, रिवर बेसिन। और नदी की आयु, हिमालयी जो नदियां हैं वे युवाशील नदियां हैं, क्रियाशील व घाटियों को गहरा करना। और जो प्रायद्वीपीय नदियां हैं, प्रवणित परिच्छेदिका वाली प्रौढ़ नदियां जो अपने आधार तल जा पहुंची हैं। इसी में एक दो और भी हो सकते हैं, जैसे मान लीजिए हिमालय की जो नदियां हैं वे नौगम्य नदियां हैं, उनमें यातायात किया जा सकता है, जल परिवहन की संभावनाएं हैं। और जो प्रायद्वीपीय नदियां हैं उनमें जल परिवहन की संभावनाएं कम है। एक अंतर ये भी हो सकता है कि हिमालय की जो नदियां हैं वे मुख्य रूप से डेल्टा बनाती हैं, और जो प्रायद्वीपीय भारत की नदियां हैं वे डेल्टा और मुहाना या एस्चुरी दोनों बनाती हैं। तो इन सारी बातों को ही लिख देना है, उससे उत्तर की पूर्ति हो जाएगी। अब देख लेते हैं इसने क्या लिखा है बच्चों ने। और एक बात मैं और बताए दे रहा हूं कि इस तरह के प्रश्न में जब अंतर पूछा गया हो तो आप इस तरह की टेबल बना के भी अंतर लिख सकते हैं। जिस तरह की अभी ये टेबल देखी थी, इस तरह से टेबल बना के भी लिख सकते हैं या लाइनों में भी लिख सकते हैं। इसने पॉइंट वाइज लिखा है। भारत की हिमालयी नदियों में सिंधु, गंगा, ब्रह्मपुत्र, चनाब आदि नदियां हैं। चनाब तो सिंधु की ही सहायक नदी हो गई। नदियां हैं तथा प्रायद्वीपीय नदियों में महानदी, कृष्णा, गोदावरी, कावेरी आदि नदियों का प्रवाह क्षेत्र है। बात ठीक है। अब दोनों में अंतर लिखे हैं पॉइंट वाइज। हिमालय की नदियों का बेसिन क्षेत्र व्यापक है और हजारों वर्ग किलोमीटर में विस्तृत है, जबकि प्रायद्वीपीय नदियों का जल संग्रहण अपेक्षाकृत कम है। प्रायद्वीपीय नदियों का बेसिन छोटा है, ये लिखना चाह रहा था तुलनात्मक रूप से। और यहाँ पर जो लिखा है हिमालय की नदियों का बेसिन क्षेत्र व्यापक है और हजारों वर्ग किलोमीटर में विस्तृत है, तो प्रायद्वीपीय नदियों का भी तो हजारों वर्ग किलोमीटर में विस्तृत है। गोदावरी नदी का लगभग 3,82,000 वर्ग किलोमीटर में है, कृष्णा नदी का 2,58,000 वर्ग किलोमीटर के आसपास है। तो हजारों वर्ग किलोमीटर का जो जल ग्रहण क्षेत्र है वह प्रायद्वीपीय नदियों का भी है, तो हजारों वर्ग किलोमीटर नहीं लिखना चाहिए। हिमालय की नदियों का बेसिन क्षेत्र व्यापक है और विस्तृत है, जबकि प्रायद्वीपीय नदियों का जल ग्रहण क्षेत्र या द्रोणी का क्षेत्र अपेक्षाकृत छोटा है, इस तरह से लिखना चाहिए था। हिमालय की नदियां हिमालय की नदियां विशाल घाटी से होकर गुजरती हैं जो हिमालय के उत्थान के साथ हजारों वर्षों तक चलने वाले अपरदन के बाद बनी है, परंतु प्रायद्वीपीय नदियों की अपरदन क्षमता लगभग समाप्त हो गई है। ये बात पूरी तरह से सही है। तीसरा पॉइंट देख लेते हैं। हिमालय की नदियों में वर्षा तथा पर्वत दोनों के द्वारा जल प्राप्ति के कारण वर्ष भर जल भरा रहता है। जल भरा रहता नहीं है, जल प्रवाहित होता है, बात ज्यादा बेहतर होती, प्रवाहित होता है। हिमालय की नदियों में वर्षा तथा पर्वत नहीं, हिमनद के पिघलने से, बर्फ के पिघलने से जल की प्राप्ति होती है। हिमालय की नदियों में वर्षा तथा हिमनद दोनों के द्वारा जल प्राप्ति के कारण वर्ष भर जल प्रवाहित होता है, जबकि प्रायद्वीपीय नदियों के जल का स्रोत एकमात्र वर्षा होने के कारण ये वर्ष भर प्रवाहित नहीं होती हैं। ठीक बात है, ये मौसमी नदियां हैं प्रायद्वीपीय नदियां। हिमालय की नदियां मैदानी क्षेत्र में काफी मार्ग को परिवर्तित करती हैं, अर्थात मार्ग विसर्पण करती हैं, मार्ग में विसर्प बनाती हैं। ये बात सही है, हिमालय की नदियां विसर्पण करती हैं, जबकि प्रायद्वीपीय नदियां विसर्पण नहीं करती हैं। ठीक बात है ये भी। पांचवा पॉइंट लिखा है, हिमालयी नदियां, वाक्य संरचना में थोड़ी दिक्कत है। हिमालयी अधिकांशतः नदियां, इस तरह से होना चाहिए था। ये नदियां जो बाद में लिखा हुआ है ये यहाँ पर होना चाहिए पहले। हिमालयी नदियां अधिकांशतः पश्चिम की ओर प्रवाहित होती हैं, जबकि अधिकांश प्रायद्वीपीय नदियां पूर्व की ओर प्रवाहित होती हैं। ये बात ठीक नहीं है। हिमालय की नदियां अधिकांशतः पश्चिम की ओर प्रवाहित होती हैं। सिंधु नदी तंत्र को अगर छोड़ दिया जाए तो पश्चिम की ओर कहाँ प्रवाहित हो रही है? गंगा नदी पूरी पूर्व की ओर प्रवाहित हो रही है, या गंगा उसकी सहायक नदियां पूर्व की ओर प्रवाहित होती हैं। ऐसा भी कहा जा सकता है पूर्व तथा पश्चिम दोनों ही दिशाओं में प्रवाहित होती हैं, जबकि अधिकांश प्रायद्वीपीय बड़ी नदियां लिखना चाहिए था।
बड़ी नदियां पूर्व की ओर प्रवाहित होती हैं, जैसे महानदी हो गया, गोदावरी हो गया, कृष्णा हो गया, कावेरी नदियां, जो बड़ी नदियां हैं प्रायद्वीप की अधिकांशतः वो पूर्व की ओर प्रवाहित होती हैं। पश्चिम की ओर जो प्रायद्वीपीय नदियां हैं, पश्चिम की ओर प्रवाहित होने वाली बड़ी नदियों में नर्मदा तापी हैं, उसके साथ साथ कुछ अन्य छोटी नदियां भी पश्चिम की ओर प्रवाहित होती हैं। तो इसे इस तरह से लिखना चाहिए, अधिकांश बड़ी नदियां पूर्व की ओर प्रवाहित होती हैं। अगला पॉइंट है, हिमालयी नदियां यातायात के लिए अधिक उपयोगी होती हैं, जबकि पठारी नहीं प्रायद्वीपीय लिखना चाहिए था। प्रायद्वीपीय नदियां, आर्टिकुलेशन में प्रॉब्लम है इस बच्चे की कॉपी में, जबकि प्रायद्वीपीय नदियां शीत ऋतु में सूख जाती हैं, सुख नहीं सूख लिखना चाहिए, तथा मार्ग में अनेक जलप्रपात आते हैं, इसलिए ये यातायात के अनुकूल नहीं है। ये बात सही है कि जब उनमें जल प्रवाहित होता है तो पठारी भाग से गुजरने के कारण जो प्रायद्वीपीय नदियां हैं उनमें कई जलप्रपात बनते हैं, इसलिए वे नौगम्य नहीं होती हैं अपने ऊपरी मार्ग में, और हिमालयी नदियों में नौगमन होता है, ये बात सही है। इसके अलावा भी एक दो अंतर लिखे जा सकते थे, जैसे यहाँ पर एक अंतर और लिखा जा सकता है, जो मुख्य अंतर था कि जो हिमालयी नदियां हैं वे अधिकांशतः डेल्टा फॉर्म करती हैं, और जो प्रायद्वीपीय नदियां हैं वे डेल्टा और मुहाना दोनों बनाती हैं। जैसे आप लोग देखेंगे और एनसीईआरटी में ही पढ़ा होगा आप लोगों ने, तो गंगा नदी भी डेल्टा बनाती है, महानदी भी डेल्टा बनाती है, गोदावरी, कृष्णा, कावेरी ये सारी नदियां डेल्टा बनाती हैं। तो हिमालय से निकलने वाली नदी गंगा हो गई तो गंगा डेल्टा बनाती है। प्रायद्वीपीय भारत में नर्मदा और तापी जैसी बड़ी नदियां डेल्टा नहीं बनाती, बल्कि वे केवल एस्चुरी बनाती हैं, ज्वार नदमुख या मुहाना बनाती हैं, और उसके साथ साथ प्रायद्वीपीय नदियां डेल्टा भी बनाती हैं, जैसे गोदावरी हो गई, कृष्णा हो गई, कावेरी हो गई, महानदी हो गई, जबकि हिमालय की नदियां केवल डेल्टा बनाती हैं। एक ही अंतर ये भी लिख देना चाहिए था। तो इस बच्चे ने जो बातें लिखी हैं उनमें एक दो गलतियां मुझे मिली हैं, उसके साथ साथ आर्टिकुलेशन की एरर मुझे मिली है, लेकिन फिर भी मुख्य अंतर तो लिख ही दिए हैं। और आप लोगों को बताना चाहूँगा कि ये प्रश्न इसमें स्पेसिफाई नहीं किया गया था वर्ड लिमिट को, ये 150 वर्ड्स के लिए और 10 नंबर का प्रश्न था। तो जैसा कि मैंने पहले ही बताया था आप लोगों को कि जब भी लिस्टिंग की मांग की जाए तो या तो भूमिका बहुत शॉर्ट होनी चाहिए, एक दो लाइन में। अगर आप भूमिका नहीं भी लिखते हैं तो सीधा, जैसे इसी प्रश्न में सीधा टेबल बना के हिमालय की नदियां और प्रायद्वीपीय भारत की नदियों में अंतर अगर लिख दिया जाता तब भी उत्तर पूरा हो जाता, निष्कर्ष की भी जरूरत नहीं होती ऐसी लिस्टिंग की मांग करने वाले प्रश्नों में। तो इस प्रश्न में मार्क्स की अगर बात करें तो भूमिका निष्कर्ष वाली तो बात खत्म हो जाती है। और एक बात बताना चाहता हूं कि भूगोल के प्रश्नों में अगर मैप की मांग ना भी की गई हो और मैप की गुंजाइश हो तब भी मैप बनाना चाहिए। जैसे इसी प्रश्न में देख लेते हैं, अगर ये मैप बना दिया जाता और दिखा दिया जाता कि ये हिमालय की नदियां हैं और ये दिखा दिया जाता कि ये प्रायद्वीपीय भारत की नदियां हैं, तो इसी आंसर में वैल्यू एडिशन हो जाता। तो इसमें इस बच्चे ने पॉइंट्स लिखे हैं 6 और एक दो मुख्य पॉइंट जैसे डेल्टा या मुहाना वाला जो अंतर है वो छोड़ दिया है, और जो 6 पॉइंट लिखे हैं उनमें भी एक दो में छोटी छोटी सी गलतियां थीं, इसलिए मैं इसको ओवरऑल 3.5 मार्क्स दूंगा 10 में से। और इस बच्चे को सलाह दूंगा कि एक तो इसकी कॉपी में मुझे बिंदु की गलती नज़र आ रही है, दूसरा आर्टिकुलेशन की भी एरर है, बीच बीच में वाक्य संरचना थोड़ी सी बिखरी हुई है। और एक सलाह ये दूंगा कि अगर मैप की गुंजाइश हो तो मैप जरूर बनाना चाहिए। इसके साथ ही ये भी इसे बात समझाना चाहूँगा कि जैसे मुख्य अंतर जो हो गया तो उसको ना छोड़ें, क्योंकि एग्जामिनर की नज़र उस पर ज़रूर रहती है। तो डेल्टा एस्चुरी वाला जो अंतर हो गया उस अंतर को भी लिखना चाहिए था। इसके अलावा इस बच्चे ने प्रयास अच्छा किया है और इसके साथ ही हम लोग अब अगले एपिसोड में मिलेंगे। धन्यवाद, नमस्कार।